तो स्वागत है आप सभी का अग्यापन एकेडमी के इस नए और रेस्ट वीडियो में और यह जो वीडियो है आप लोग के 12 क्लास के उर्दू का जो चैप्टर वाइज अब्जेक्टिव कोश्टन का सीरीज चल रहा है उसका तीसरा वीडियो है जिसमें हम लोग तीसरे चै trata नमर 3 से बन सकती है सारे अब्जेक्टिव कीूशन को मैं तयार की हूँ तो मेरे यह उपने से पहले अपने हिसाब से एंसर दे ठीक है और मेरा से मिलाए खितना बबजेक्टिव कोशन सही कर पाए हैं तो सारा अप्जेक्टिव कोशन का एंसर आप खुछ से दे पाएंगे बहुत ज़्यदा आसान है एक दम हलवा लगया आप लोग लिए तो अगर आप लोग चैप्टर नंबर थरी नहीं पढ़े हैं तो जाकर पढ़ सकते हैं इसी चैनल के प्लेलिस्ट से मेरे द्वराई पढ़ाया गया है इनफेक्ट क्लास 12 के उर्दू का ओल चैप्टर करा चुकी हूं तो वहां से जाकर आप लोग पढ़ सकते हैं ठीक तो चलिए सारे अब्जेक्टिव कोशन को आप लोग को क्या करना है ध्यान से देखना है समझना है और उसी के साथ उस इधर से 123 इस तरह रहना से ना बट यहां पर टाइप तो अच्छा हुआ था मैं आप लोगो बता दे रहे हूं टाइपिंग अच्छी हुई थी बट हुआ यह कि इसको पीडिएफ में करने के बाद यह उल्टा हो गया नम्बरिंग उल्टा हो गया तो यह आप लोग सवाल है मैं नमबर इधर डाल दे रही हूं ठीक उल्टा हो गया है तो इधर डाल दे रहे हुं कोई दिकत नहीं है पहला जो आप लोगो का सवाल है वह यह है कि भूख तोड़ने की इस्तिला क्या है ठीक तो अपसिन ए में है अहदी B में है नाश्ता सी में है सुरखी और D काना काते हैं उसके बाद से रात बर सोय रहते हैं यानी रात बर भूके रहते हैं सबाश्ता करते हैं तो ऑपसर नमबर दूसरा सवाल है कि सुरुखी से क्या मुराद है यहां पर आप लोगों को बताना है कि सुरुखी किसे कहते हैं सुरुखी का मतलब क्या होता है आपसन A में है फतूर, B में है रांगा, C में है निहार, D में है उन्वान तो जब मैं आप लोगों को चैप्टर पढ़ा रही थी ना तो वहाँ पर ही मैं आप लोगों को बताई थी कि सुरुखी का मतलब होता है उन्वान यानि की टाइटल पहले के जमाने में लोग जो है ना हाथ से लिखा करते थे और रेड कलर के खलम से वो टाइटल दे दिया करते थे जिसको सुरुखी कहा जाता था तो सुरुखी का मतलब होता है उन्वान यानि की टाइटल तो आपसा नमबर डी हो जो है वो गया आप लोगों का सही जवाब आगे बढ़ते हैं तीसरे सवाल की तरफ कि सेद सुलेमान नदवी कितनी जबानों के माहिर थे यहाँ पर आप लोगों को बताना हैं कि सेद सुलेमान नदवी जो है ना वो कितनी जबानों में कितनी भाशा में माहिर थे कितनी जबानी जानते थे तो इसका सही जवाब होगा वो होगा आपसा नमबर सी चार चली अगले कोश्टन की तरफ बढ़ते हैं अपसा नमबर सी होगा अपसा नमबर सी होगा आपलों का सही जवाब फतूर का मानी तोड़ने के है और फतूर से ही अफतार बना है जो हम लोग रमजान में रोजा रखते हैं दिन बर रोजा रखने के बाद शाम के समय जब मगरिब का अजान होता है तो उसक्त हम लोग जो रोजा खोलते हैं ना वो क्या है एक तर से भूग तोड़ना है ठीक है तो अफदार का मतलब क्या भूक को तोरना चलिए आगET बढ़िये अगला कोश् dejन है कोश्टन No6 कि कलाई खोलना का मानी क्या है कलाई खोलना का मतलब क्या होता है अपसण A में है आईब जाहिर करना जाहिर करना C में है भूक तोरना कियां पर किन छुड़ गया है किन जुबानों में लफज जो निहार है ये निहार ये कौन से भाशा में यूज किया जाता है तो आपसन देखिए आपसन A में है फार्सी और हिंदुस्तानी बी में है अर्बी और फार्सी सी में हिंदुस्तानी और अर्बी और डी में है A. फार्सी और हिंदुस्तानी में निहार शब्द का यूज होता है ज्यादतर चलिए आगे बढ़िए सवाल नमबर आठ है कि कलेई फेरना का मानी क्या है कलेई फेरना का मानी क्या होता है तो देखिए आपसन A में है शर्मिंदा करना B में है आप चुपाना और C में है आप दिखाना और D में है जल्म करना तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा आपसन नमबर B आप चुपाना पलेई फेरना का मतलब क्या है आप चुपा लेना ठेक है जैसे कि पेंट करते हैं दिवाल पर पेंट किया जाता है तो जितना भी दाग धबर रहता है वो पेंट किया हो जाता है वो छुप जाता है दिखाई नहीं देता है उसी तरह कलाई फेरना का मतलब होता है आप चुपा लेना यानि कि गलती को चुपा लेना जाहिर नहीं करना मतलब दिखाना नहीं छुपा लेना क्या कहलता है क्लाई फिर ना कहलता है चलिए आगे बढ़िए सवाल नमबर 9 है कि कलाई को अर्बी वो फार्सी में क्या कहते है आपसन A में है रांगा, B में है काहिल, C में है आदत, D में है फतूर तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, आपसन नमबर A कलाई को अर्बी और फार्सी में रांगा कहा जाता है चलिए आगे बढ़िए, सवाल नमबर 10 कि कलाई किस जुबान का लफज है ये जो कलाई है, इसको कलाई भी पढ़ा जाता है, ठीके तो ये किस जुबान, किस भाशा का लफज है तो इसका सही जवाब हो जाएगा, आपसन नमबर A अर्बी, अर्बी जुबान का ये एक लफज है, कलाई यादर सवाल नमबर 11 है, कि पूरब और पच्छिम ये पच्छिम जए ना, ये गलत टाइप हो गया, ऐसे नहीं रहेगा ऐसे लिखा जाता है पच्छिम, ठीके तो पूरब और पच्छिम की जुबानों से क्या मुराद है ठीके, जो शुरुवात में, चैप्टर की शुरुवात में सेथ सुलेमान न देवी बताए है, कि मैं दो जुबाने जानता हूँ एक पूरब की और पच्छिम की, तो पूरब पच्छिम से क्या पता चल रहा है पूरब का मतलब कौन से जुबान, और पच्छिम का मतलब कौन से जुबान यही आप लोग को बताना है तो यहां पर इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो अर्बी और अंग्रेजी हो जाएगा यानि कि पूरब की जबान, पूरब की भाशा का मतलब अर्बी भाशा और पच्छिम का मतलब होता है यह गलत दिखाए पच्छिम एससरहे गा ठीक है वो गलत टाइप होगिया ठीक तो पच्छिम की जबान का मतलब अंग्रेजी पूरब की भाशा मतलब अर्बी और पच्छिम मतलब अंग्रेजी यानि कि सेथलिमाた्न नदवी जो है ना वो अर्बी और अंग्रेज़ी भासा में माहिर है ठीक है आगे बढ़िए कोशन नमबर 12 है कि बाज पुराने लफजों की नई तहकीक मजमून के मजमून निगार कौन है यह जो आप लोग का चैप्टर है आप लोग के बुक में दिया गया है बाज पुराने लफजों की नई तहकीक इस मजमून इस ऐसे के लिखने वाले कौन है मजमून निगार कौन है इस चैप्टर के राइटर तो मैं आप लोगो शुवात में ही बताई कि इस चैप्टर के जो राइटर है वो है सेयद सुलिमान अदवी तो option number D होगे आप लोगा सही जवाब आगे बड़ी ये question number 13 है कि सेयद सुलिमान अदवी की पैदाईश कब होई ठेक है और यहाँ पर भी देखिए गलट टाइप हो गया है मतलब गलट टाइप ये खुद चही उल्टा ले लिया है 24 जो है न ये 24 इधर रहेगा 24 सितंबर 1881 और ये जो 22 है ये भी इधर रहेगा मतलब उल्टा हो गया है 22 नमबर 1884 और ये जो 3 है 3 इधर रहेगा 3 जून 1882 और 22 सितंबर 1881 तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा इसका सही जवाब हो जाएगा option number B 22 नमबर और यहांपर 1884 नहीं रहेगा 1884 रहेगा ठीक, सहीत सुलिमान अध्वी की पेदाईश जो है न वो 22 नमबर 1884 सimmी में हो भी थी यहांपर गल्ती से 1984 हो गया 1884 रहेगा ना कि 1984 याद रहेगा सहीत सुलिमान अध्वी की पेदाईश कब होई तो 22 जुलाई 1884 भी चलिए आगे बढ़िए क्वेशन नम्बर 14 है कि सजित सुलिमान अद्वी कहां पैदा हुए आपसन आ में है मुहला चोडी वालान बी में है सिताब दियारा में सी में है नालंदा जिला के मर्दुम्खेज बस्ती में नम्बर 15 एक मिनट आगे की तालिम हासिल करने के लिए नद्वी किस मदर्से में दाकिल हुए शुरुआत चे है तो अपने गाओं में है सियास्य सुलिमान prowad और फिर आगे की तालिम हासिल करने के लिए वह गयं थे मदर्सा इमदादिया दर्भंगा में याद रखिएगा तो यहाँ पर आप लोगा सही जवाब हो जाएगा वो जाएगा आपसा नमबर बी मदर्सा इमदादिया दर्भंगा में स्यद सुलिमान नद्वी पढ़ाई करने के लिए गए थे आगे की और देखिए यहाँ पर जो है ना उनईसा एक यह इधर आजाएगा उनईसा एक में ठीक उनईसा एक में दारुलूम नद्वतुलूमा पहुँचने पर स्यद सुलिमान नद्वी की मुलाकात किसे हुई यह कुशन पूछा जा रहा है कि जब उनईसा एक में स्यद सुलिमान नद्वी दारुलूम नद्वतुलूमा में गए थें तो वहाँ पर पहुँच जाने के बाद स्यद सुलिमान नद्वी की मुलाकात किसे हुई तो श्टिबली नमाने से हुई थी उपसन नमबर बी हो गया आप लोगा सही जवाब चलिए आगे बढ़िए अगले कुशन की तरफ सेद सुलिमान नद्वी के पहले मजमून का नाम क्या है और वो कब शाय हुआ उनके पहले मजमून याने की पहले निबंद एसे का क्या नाम है और वो कब शाय हुआ था उपसन ए में हमारी जुबान का नाम उन्हेसा तीन उपसन नमबर बी में है मजमीन सुलिमान उन्हेसा दो में परकाशित हुआ सी में है खातुनों की तालिम उन्हेसा दो में परकाशित हुआ और डी में है मजमीन सुलिमान जो कि उने से तीन में परकाशित हुआ तो बताइए इन में से कौन जो है सेयद सुलिमान अद्वी का पहला मजमून है और वो कब शाय हुआ तो इसका सही जवाब हो जाएगा अपसा नमबर सी खातुनों की तालीम ये खातुनों भी गलत लिखा है ऐसे नहीं लिखा है खातुनों ठीक ये इतना में ये गलत लिखा है ऐसे खातुन नहीं रहेगा ठीक खातुनों की तालीम जो है ना उन्हें साथ 2SB में परकाशित हुआ जो कि एक मजमून है सेयद सुलیمان इनका लिखा हुआ पहला मजमून चलिए आगे बढ़िए अगले कोश्चन की तरफ कोश्चन नमबर 18 है कि किस साल सेयद सुलیمان नदूई मौलाना अबुलकलाम आजाद की अख़बार अख़बार अलहलाल से वावस्ता हुए यानि कि किस साल सेयद सुलیمان नदूई जायना मौलाना अबुलकलाम आजाद की अख़बार नियूस पेपर जिसका क्या नाम था अलहलाल से संबंदित हुए जाकर जुड़ गए तो आपसन ए में है उन्हें सा तेरा बी में है उन्हें सा बारा सी में है उन्हें से छे और डी में है उन्हें से पंद्रा तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपसन नंबर ए उन्हें सा तेरा चलिए आगे बढ़िए कौशन नंबर नाइंटीन है कि दर्जजेल में से कौन से सुलिमान की लिखियोई मजमून नहीं है कौन सा मजमून निबंद से सुलिमान का नहीं है लिखा हुआ नहीं है अपसन ए में है नौकूस सुलिमानी बी में हमारी जबान का राम सी है मुकलात सुलिमानी और डी में है फूलो वाले की से तो इसका सही जवाब हो जाएगा अपसन नंबर डी फूलो वाली की सिर जो है ना ये सिर्द सुलमान नद्वी का लिखा हुआ मजमून नहीं है याद रखिएगा चलिए आगे बढ़िए हयात इस शिबली के हयात पर हयात इस शिबली जो है ना किसकी हयात पर लिखा गया ये कॉशन भी मिस हयात इस शिबली लिखा गया था याद रखिएगा चलिए आगे बढ़िए कोशन नमबर 21 है कि शिबली नमानी की खुदबात और मुकालात को कितने जिल्दों में शाय किया गया तो देखिए आपसन ए में है आठ बी में है साथ सी में है छे और डी में है पांच तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपसन नमबर ए आठ आठ जिल्दों में परकाशित किया गया था आगे बढ़िए अगला सवाल है सवाल नमबर 22 कि दर्जजेल में से कौन से सुलिमान नद्वी की लिखी हुई किताब नहीं है कौन सा से सुलिमान नद्वी का लिखा हुई किताब नहीं है अपसन ए में अरब वहिंद के तालुकात बी में अरबो की जहाज रानी सी में सीरत आईशा और डी में खौबो की ताबीर तो इसका सही जवाब हो जाएगा अपसन नमबर डी खौबो की ताबीर जो है ना वो से सुलिमान नद्वी का लिखा हुआ किताब नहीं है या रखिएगा चलिए आगे बड़ी अगला सवाल सवाल नमबर तेइस के से सुलिमान नद्वी के वालिद का नाम क्या था उनके पिता जी का क्या नाम था option A में है सेद अबुलहमीद B में हाकीम सेद अबुलहसन C में है सेद अबुलकासिम और D में हाकीम सेद अबुलरसीद तो अब्दुलरसीद तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा इसका सही जवाब हो जाएगा option number B हाकीम सेद अबुलहसन ठीक ये इदर चल हो जाएगा 23 नॉबर 29 पर और 7 मैं 29 सार्थ तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा इसका सही जवाब हो जाएगा एफसए नॉबर 30 नॉबर 29 पर इस भी को जो है न सेयद सुलिमान अद्वी का इंतकाल हो गया उनकी मौत हो गई आगे बढ़िए सेयद सुलिमान अद्वी का इंतकाल कहा हुआ अपसने में हैं लाहौर, बी में हैं कराची, सी में मुझफर पुर और डी में पतना तो इसका सही जवाब हो जाएगा अपसन नमबर बी कराची में सेयद सुलिमान अद्वी की मौत हुई थी चली आगे बढ़िए, अद्वी का मानी क्या है? ठेक अपसने में हैं काहिल, बी में हैं अकेला, सी में हैं लाल और डी में हैं रांगा तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा देखें अहदी दो तरीके से होता है एक होता है एक मिन्ट या पर मैं आप लोगों को बता दू एक होता है दोनों पर जबर रहता है अलिफ के उपर भी जबर और हे के उपर भी जबर तो इसको पढ़ा जाता है अहदी और एक होता है ऐसे सिर्फ अलिफ के उपर जबर रहता है अहदी ये पढ़ा जाता है अहदी और इसको पढ़ा जाता है अहदी ठीक है तो दोनों में अंतर है इसका मतलब होता है काहिल इस अहदी का मतलब क्या होता है काहिल और यह वाला जो अहदी है ना इसका मतलब होता है अकेला याद रखिएगा तो यहां पर जबर तो नहीं दिया है कि किस पर ना तो अलिफ पर दिया है और नहीं है पर दिया है तो इसको आप लोग अहदी ही पढ़िए अहदी तो अहदी का मतलब क्या होता है मैं आप लोगों को अभी बताई ना अकेला तो इसको अप्शन नमबर बी लगा दीजिएगा ठीक है तो चलिए आगे कुशन देखते हैं कुशन नमबर 27 है कि निहार लवज है निहार जो यह लवज है यह कि जबान का लवज है मतलब कौन सी भाशा का ल कियेगा चलिए आगे बढ़िए लास्ट कोशन है कोशन नमबर 28 कि स्यद सुलिमान अद्वी की लिखी मजमून है स्यद सुलिमान अद्वी का लिखा हुआ मजमून यानि कि एसे इन चारों में से कौन है बताईए अपसन ए में है भूले बिसरेगी तभी में है इनसाईया इन शाया क्या है दो इसे दो में हैं स्यद सुलिमान अद्वी के लिखा हुआ जो मजमून है वह बाश पुराने लफजों की नहीं तहक्यक तो यह था चाप्टर नमबर 3 का सारा अबजेक्टीव कोशन जिसको आज किस वीडियो में अम लोग कंप्लीट किये कोई भी कम्फ पड़ों से अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा उसके उन्हें ज़्यादा शेयर करें और हाँ अगर आप लोग चैनल पर नए हैं मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा सब्सक्राइब कर लेने के बाद वेल अकन यानिकी घंटी को दुबा कर और का अफसलन क्लिक कर लेना है उससे होगा यह कि मेरी रोज आने वाली और वीडियो का और नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचेगा ठीक तो फिर बलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ तब तक के लिए जहि और हुदा हाफिस